जय हिंद दोस्तों दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel GyanDev Host में। और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं सीमा सुरक्षा बल यानी कि Border Security Force, जिसको आप शॉर्ट फॉर्म में BSF बोलते हैं, रिक्रूटमेंट 2022 के बारे में, जो कि ग्रुप बी के लिए निकाली गई है और इसमें कैंडिडेट ऑल इंडिया से अप्लाई कर पाएंगे। तो आप इस वीडियो को देखते रहिए, मैं आपको इसके बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पर अभी जो आप वीडियो में देख पा रहे हो ये हमारी ऑफिशियल वेबसाइट jobsgyan.in है। इसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जैसे ही आप ये लिंक ओपन करेंगे तो आपके सामने इस भर्ती की जानकारी आ जाएगी। मैं आपको बता दूं कि इस भर्ती का शॉर्ट नोटिफिकेशन जारी किया है, जो कि अभी आप यहां पर वीडियो में देख पा रहे हैं, जहां पर आप देख सकते हैं देख सकते हैं कि advertisement for direct recruitment of group B post. अब गाइज मैं आपको बताना चाहूँगा अनअकैडमी के बारे में, जो कि इंडिया का लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म है। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अनअकैडमी यहाँ पर आपके लिए फिर से लेकर के आया है Unacademy UPSC CSC mega combat, जो कि आपका अप्रैल 17 2022 सुबह 11 बजे होने वाला है, जिसमें कि दोस्तों आप फ्री में प्रीलिम्स टेस्ट सीरीज जीत सकते हैं और आपको यहाँ पर 28 टेस्ट इन 2 मंथ, यानी कि 2 मंथ के अंदर आप 28 टेस्ट यहाँ पर दे सकेंगे। इसी के साथ यहाँ पर scholarship from a pool of 10 crore, यानी कि आप 10 करोड़ रुपए तक की स्कॉलरशिप इसके अंदर भाग लेकर के जीत पाएंगे। साथ ही आपको यहाँ पर बताया कि 500 lucky participate to win exciting gadget and gift voucher, यानी कि इसमें जो पार्टिसिपेट आप करेंगे उसमें से 500 लकी पार्टिसिपेंट को यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें गैजेट के रूप में और गिफ्ट वाउचर के रूप में मिलने वाली है। तो आप इसमें इनरोल हो जाइए। इनरोलमेंट लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप फ्री में इनरोल हो जाएंगे अगर आप मेरे कोड AMZAD10 का इस्तेमाल करेंगे। और ऐसा नहीं है कि आप यूपीएससी सीएससी की तैयारी करें तभी आप इसमें इनरोल हो, अगर आपका इंटरेस्ट है आगे चल करके तो आप तब भी इसमें फ्री में इनरोल हो सकते हैं और अपनी जो प्रिपरेशन है या फिर जो आपकी नॉलेज है उसको बढ़ा सकते हैं। इसी के साथ यहाँ पर दोस्तों Unacademy daily scholarship test for UPSC CSC भी आपकी स्टार्ट हो चुकी है, आप इसमें भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। इसका लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है। डेली स्कॉलरशिप टेस्ट फ्लो यहाँ पर रहता है, जिसके लिए आपको जो प्रोसेस फॉलो करना है उसका जो इंस्ट्रक्शन है यहाँ पर आपको इसमें दिया है। इसी के साथ यहाँ पर free test series for UPSC CSC prelims 2022, जो कि weekly current affairs round up रहता है एवरी मंडे 8 PM, 20 question इसके लिए होते हैं और 20 मिनट आपको दिए जाते हैं। इसी के साथ यहाँ पर अपकमिंग बैचेस यूपीएससी सीएससी की अप्रैल 13 से स्टार्ट होने वाली है, फिर कह लीजिए कि हो चुकी है। और यहाँ पर आपके a free and comprehensive interview guidance program for UPSC CSC 2021, 170 plus topper selected last year, ये भी आपका एक अच्छा रेशियो है। और इसके अनअकैडमी के माध्यम से ही काफ़ी सारे लोग अपने ड्रीम को पूरा कर रहे हैं, तो आप भी अपना ड्रीम अनअकैडमी के साथ में पूरा करें।
आपको इनरोलमेंट लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए है, आप इस नंबर के ऊपर अगर कोई जानकारी अतिरिक्त अतिरिक्त लेना चाहते हैं वो भी ले सकते हैं। अगर मेरे से पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो जल्दी से जाइए और ज्वाइन हो जाइए। कोई सवाल डाउट हो तो जैसे कि मैंने कहा कमेंट करके पूछ लीजिएगा। Combatised non gazetted non ministerial in BSF engineering setup for vacancy year 2020-2021, ये इसको नाम दिया गया है। इसके अलावा बात करें आपकी पोस्ट की, तो ये जो आपकी भर्ती है ये आपकी inspector architect, sub inspector works, junior engineer, sub inspector electrical in trade के लिए या फिर कह लीजिए कि इन पोस्ट के लिए निकाली गई है। अभी चलिए हम डिटेल्ड में इसके बारे में बात कर लेते हैं। यहाँ पर आप जानकारी सही से नहीं देख पा रहे, मैं आपको यहाँ पर हमारी वेबसाइट से जानकारी अच्छे से एक्सप्लेन कराता हूँ। तो जैसा कि आपने जाना कि इसमें आपकी तीन पोस्ट निकाली है जो कि अलग अलग डिसिप्लिन में है, कौन सी कैटेगरी के लिए कितनी वैकेंसी है वो आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। अगर टोटल वैकेंसी की बात करें तो टोटल वैकेंसी आपकी नाइन्टी है और इसमें जो इंस्पेक्टर आर्किटेक्ट की पोस्ट है इसके लिए सिर्फ एक पद है, सब इंस्पेक्टर वर्क्स के लिए आपके सत्तावन पद है और जेई सब इंस्पेक्टर इलेक्ट्रिकल के लिए बत्तीस पद है। इसके बाद आती है आपकी क्वालिफिकेशन की कौन सी पोस्ट पर क्या क्वालिफिकेशन चाहिए अप्लाई करने के लिए। तो इसमें दोस्तों इंस्पेक्टर आर्किटेक्ट की पोस्ट पर अप्लाई करने के लिए आपसे डिग्री की योग्यता मांगी है जो कि आपने आर्किटेक्चर के अंदर की हो तभी आप इस पर एलिजिबल हो पाएंगे। फिर जो आपकी सब इंस्पेक्टर यानी कि एसआई वर्क्स की पोस्ट है इस पर अप्लाई करने के लिए आपसे जो मांगा है वो है आपका पास three year diploma in civil engineering, यानी कि आपके पास सिविल के अंदर तीन साल का डिप्लोमा होना चाहिए जो कि आपका रेगुलर हो। अगर आपने प्राइवेट किया है तो आप इस पर एलिजिबल नहीं हो पाएंगे अप्लाई करने के लिए। और ये जो भर्ती है ये आपकी फुल्ली परमानेंट है, ये भी आप यहाँ पर जान लीजिए। फिर तीसरी आपकी पोस्ट है जूनियर इंजीनियर यानी कि जेई सब इंस्पेक्टर इलेक्ट्रिकल की। इसमें आपसे जो क्वालिफिकेशन मांगी है वो आपका डिप्लोमा ही है, बट आपका ये जो डिप्लोमा है ये आपका इलेक्ट्रिकल के अंदर होना चाहिए। अभी कुछ कैंडिडेट के सवाल ये रहते हैं कि सर मेरे पास डिप्लोमा है बट मेरे पास ऑटोमोबाइल में है या फिर किसी अन्य डिसिप्लिन में है, तो क्या मैं इस पर अप्लाई कर सकता हूँ? तो एज़ पर क्वालिफिकेशन कंडीशन या फिर एजुकेशनल एलिजिबिलिटी, तो इसमें दोस्तों वही डिसिप्लिन वाले अप्लाई कर पाएंगे जिनके पास यहाँ पर एग्जैक्ट डिसिप्लिन है, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हो कि जेई एस आई इलेक्ट्रिकल पर इलेक्ट्रिकल में आपका डिप्लोमा होना चाहिए तीन साल का रेगुलर में, और एस आई वर्क्स में आपका सिविल में होना चाहिए, तभी आप फुल्ली एलिजिबल हो पाएंगे। इसके बाद आती है एज लिमिट। तो एज लिमिट आपकी अठारह से तीस साल के बीच रहने वाली है और फॉर्म को भरने की लास्ट डेट तक आपकी जो एज है वो काउंट की जाएगी। इसमें दोस्तों जो आपकी इंपॉर्टेंट डेट्स है उसकी बात यहाँ पर करें तो जो आपका इस भर्ती का ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जो कि अनाउंस किया जाएगा ऑफिशियली आने वाले एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में, जो कि सोलह अप्रैल दो हज़ार बाईस को आ जाएगा। इसमें आपका अगर अनाउंसमेंट हो जाता है तो फिर आप लोग तीस मई दो हज़ार तक इस फॉर्म को भर पाएंगे। ये आपकी इंपॉर्टेंट डेट्स है। अभी यहाँ पर मैं आपसे जानना चाहूँगा कि क्या आप चाहते हैं कि जब आपका फॉर्म फिलअप स्टार्ट हो 16 अप्रैल 2022 को, तो क्या आप चाहते हैं कि मैं आपके लिए फॉर्म फिलअप की वीडियो बनाऊं जिसको देख करके आप इस फॉर्म को बिना किसी मिस्टेक के भर सके? तो आपको मुझे कमेंट करके बताना है कि सर हमें फॉर्म फिलअप की वीडियो चाहिए या फिर नहीं चाहिए। अगर आपके इस बारे में कमेंट आएंगे तो लिंक एक्टिवेट होने के 30 से 35 मिनट बाद ही आपको वीडियो मिल जाएगी। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर नीचे बढ़ते हैं और जो अन्य जानकारी है उसके बारे में बात करते हैं। सिलेक्शन जो आपका किया जाएगा वो आपको रिटन एग्जाम के द्वारा किया जाएगा। फिर आती है सैलरी की बात, तो सैलरी आपको काफ़ी अच्छी दी जाएगी, जो कि SI works, junior engineer, sub inspector electrical पर आपको लेवल सिक्स की दी जाएगी, जो कि पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये से लेकर एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये होती है। फिर जो इंस्पेक्टर आर्किटेक्ट की पोस्ट है इस पर आपको चौवालीस हज़ार नौ सौ रुपये से लेकर एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ रुपये सैलरी दी जाएगी। इसमें दोस्तों एप्लीकेशन फ़ीस भी है, जो कि यूआर यानी कि जनरल ओबीसी को हंड्रेड रुपये देनी है। एससी एसटी और ऑल कैटेगरी फीमेल यानी कि फीमेल चाहे किसी भी कैटेगरी की है, इनको अप्लाई करने के लिए कोई फीस देने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो यहाँ पर आपने इसके एलिजिबिलिटी के बारे में संपूर्ण जानकारी जान ली है। अभी आपका जो सिलेबस है वो अवेलेबल नहीं हुआ है। जैसे ही आपका सिलेबस आएगा तो मैं आपके लिए एक अलग से वीडियो बना दूंगा, जिसको आप वॉच करके सिलेबस के बारे में संपूर्ण जानकारी अच्छे से जान सके। अगर आप चाहते हैं कि मैं आपके लिए सिलेबस के लिए एक अलग से वीडियो बनाऊँ ही, तो आपको वो भी कमेंट करके बताना, नहीं तो मैं यहीं पर सिलेबस आपका अपडेट कर दूंगा। आप इस पोस्ट को ओपन करके यहीं से सिलेबस भी जान सकते हैं। बट अगर आप कहेंगे कि मैं वीडियो बनाऊं एक्सप्लेनेशन के साथ में, तो वो आपके कमेंट्स के ऊपर डिपेंड करता है। तो इस दोस्तों इस भर्ती के बारे में पूरी जानकारी जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, शेयर और आपके अपने यूट्यूब चैनल GyanDev Host को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर ले। Thanks for watching. जय हिंद।